मॉर्निंग दोस्तों, jssc परीक्षा में फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग jssc परीक्षा के यानी कि झारखंड पुलिस या उत्पाद सिपाही के जो पेपर वन में जो कि हिंदी व्याकरण और हिंदी प्लस में इंग्लिश ग्रामर और इंग्लिश से जो दोनों मिलाकर के 120 प्रश्न होते हैं तो उनसे रिलेटेड प्रश्नों को हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों पेपर वन में आपको 360 में से आपको 30 परसेंट अंक लाना जरूरी है, तभी आप पास माने जाओगे, ठीक है। यदि आपका 30 परसेंट अंक नहीं आएगा तो आपको पास नहीं माना जाएगा। इससे आपको जो है पेपर टू और पेपर सेकेंड जो कॉपी होगा वो जांच नहीं किया जाएगा, ठीक है। यानी कि आप उस एग्जाम में असफल माने जाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को ये जरूरी है कि पेपर वन में हम लोग के कम से कम 360 का 30 परसेंट जो मार्क्स है कम से कम आ जाए, ठीक है, ताकि हम लोग अगले जो दोनों पेपर हैं उसके लिए सेफ हो जाएं, ठीक है। तो उसी कड़ी में आज हम लोग हिंदी व्याकरण से रिलेटेड 100 प्रश्नों को देखने वाले हैं, जो कि jssc के पेपर वन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 201 से स्टार्ट करते हैं। और पहले हम लोग सौ सौ प्रश्न के दो वीडियो हम लोग बना चुके हैं, यानी कि अब तक हम लोग 200 क्वेश्चन को देख लिए हैं। ये तीन सौ क्वेश्चन तक इस वीडियो में हम लोग आज देखेंगे, ठीक है। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रश्न प्रश्नवाचक सर्वनाम है, ठीक है। तो प्रश्नवाचक सर्वनाम का बताना है। तो देखिए कोई जो है ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम का है, आप जो है पुरुषवाचक सर्वनाम का है, यह जो है निश्चयवाचक सर्वनाम का है, लेकिन कौन जो है वो क्या है, ये जो है प्रश्नवाचक सर्वनाम का है, ठीक है। तो यहाँ से राइट ऑप्शन हो जाएगा option number B, D is the correct answer. चलिए अब नेक्स्ट पेज में चलते हैं हम लोग। तो अगला पेज में जो क्वेश्चन है वो है 202 नंबर का, ठीक है। तो 202 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द निश्चयवाचक सर्वनाम है। तो हम लोग पीछे जस्ट अभी देख लिए कि यह जो है ये कौन सा है, तो निश्चयवाचक सर्वनाम है। आगे दोस्तों 203 नंबर का क्वेश्चन कि किसी व्यक्ति या वस्तु के नाम की जगह दूसरे शब्दों का प्रयोग करते हो तो एक ऐसे शब्द क्या कहा जाता है। ऑप्शन ए है संज्ञा, ऑप्शन बी है अवयव, ऑप्शन सी है सर्वनाम और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों, यदि हम लोग संज्ञा के जगह पर, ठीक है, कोई दूसरा वर्ड का प्रयोग करते हैं संज्ञा के जगह पर, तो उसे जो है सर्वनाम कहा जाता है। यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट आंसर इसका हो जाएगा कि यदि संज्ञा के बदले कोई वर्ड यदि प्रयुक्त होता है तो उसे जो है दोस्तों क्या कहा जाता है, तो उसे सर्वनाम कहा जाता है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट पेज में, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन है वो है 204 नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत रखा जा सकता है। ठीक है, तो दोस्तों जो हम है वो पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत रखा जा सकता है। आगे है 205 नंबर का क्वेश्चन कि यहाँ से कि मैं अपने आप काम कर लूँगा, इस वाक्य में आप कौन सा सर्वनाम है। ठीक है, तो आप जो है इसमें कौन सा सर्वनाम है? ऑप्शन ए है पुरुषवाचक, बी है निजवाचक, सी है संबंधवाचक और डी है निश्चयवाचक। ठीक है, तो जो आप है यहाँ पास वो निजवाचक सर्वनाम है। याद रखिएगा आप कौन सा सर्वनाम है, तो निजवाचक सर्वनाम है आप। ठीक है, 206 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है। तो जिसमें सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है उसके बारे में बताना है। तो मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, इसमें जो है सर्वनाम का अशुद्ध जो है वाक्य प्रयुक्त किया गया है। ठीक है, बाकी जो है कि मुझे इस बैठक की सूचना नहीं था, ये सही है। मैं आग्रह पर, आपके आग्रह पर मैं दिल्ली जा सकता हूँ, ये सही है। लेकिन मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा बिल्कुल गलत है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पेज में चलते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन होगा हमारा वो है 207 नंबर का क्वेश्चन। ठीक है, तो 207 नंबर का क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों जो 207 नंबर का क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार है कि इसमें से कौन गुणवाचक विशेषण नहीं है। तो जो गुणवाचक विशेषण नहीं है उसके बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पास ऑप्शन ए है काला, ऑप्शन बी है लंबा, ऑप्शन सी है 50 और डी है युवा। देखिए काला, लंबा और यहाँ पास युवा जो है क्या है, ये गुण है व्यक्ति का, लेकिन 50 जो है व्यक्ति का क्या है, गुण नहीं है, ये भीड़ है। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, संख्यावाचक विशेषण ये हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है यानी 50 जो है वो गुणवाचक नहीं है। चलिए आगे है 208 नंबर का क्वेश्चन कि इसमें से कालबोधक विशेषण कौन सा है। ठीक है, तो जो कालबोधक विशेषण है उसके बारे में बताया गया है। तो ऑप्शन ए है गीला, बी है पतला, डी है भला और सी है पुराना। देखिए दोस्तों कालबोधक यानी समय के बारे में कौन बता रहा है, तो जो पुराना है यानी कि पहले का है, यानी कि पहले का समय को बता रहे हैं, यानी कि काल का बोध कर रहा है, तो कालबोधक उसे कहा जाएगा। यानी कि option number C is the correct answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। आगे है 209 नंबर का क्वेश्चन कि सर्वनामिक विशेषण। ठीक है, तो सर्वनामिक विशेषण कौन कहलाता है, जो संज्ञा के पहले आता है उसे सार्वनामिक विशेषण कहा जाता है। ठीक है, जो संज्ञा के पहले आता है उसे सार्वनामिक विशेषण कहा जाता है।
चलिए आगे यहाँ से देख लेते हैं। तो अगला जो हमारा क्वेश्चन हो जाएगा वो हो जाएगा 210 नंबर का, ठीक है। तो 210 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि विशेषण किस शब्द की विशेषता बताते हैं। ऑप्शन ए है संज्ञा की, बी है सर्वनाम की, सी है संज्ञा और सर्वनाम की और डी है कारक की। तो जी हाँ, बिल्कुल सी ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट ऑप्शन है कि विशेषण वह शब्द होता है जो संज्ञा और सर्वनाम का क्या बताता है, विशेषता बताता है। तो याद रखिएगा कि विशेषण वो शब्द होता है जो संज्ञा और सर्वनाम का विशेषता को बताता है, उसे विशेषण कहा जाता है। चलिए आगे है यहाँ से 211 नंबर का क्वेश्चन कि जिस शब्द की विशेषता बताई जाए वह है। तो दोस्तों जिस शब्द का विशेषता बताया जाता है वह क्या होता है उसके बारे में आगे देखना है। तो जिस शब्द का विशेषण बताया जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे जो है विशेष्य कहा जाता है। जिस शब्द का विशेषता बताया जाता है उसे विशेष्य कहा जाता है। आगे है कि ढाक के वही तीन पात होना, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? तो सदा एक सा मतलब इसका हो जाएगा। आगे है 213 नंबर का क्वेश्चन कि यहाँ पास नीचे दिए गए जोड़ों में से जो सही नहीं है उसका चयन करना है। तो वर्ष वार्षिक सही है, वन वन्य सही है, व्यवसाय और व्यवसायिक सही है, लेकिन वंदना बंदनी गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही नहीं है, ठीक है। चलिए आगे है यहाँ पास 214 नंबर का क्वेश्चन कि किस वाक्य में आ, अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों यह स्थान बहुत अच्छा है, इसमें जो है अच्छा शब्द का विशेषण के रूप में इस्तेमाल किया गया है। यानी कि जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम का विशेषता बताता है वो क्या है, विशेषण है। यानी कि स्थान क्या था यहाँ पास, स्थान यहाँ पास संज्ञा था, उसका विशेषता बता दिया तो विशेषण कहला जाएगा। तो अच्छा जो है यहाँ पास विशेषण कहलाएगा। आगे है 215 नंबर का क्वेश्चन कि पशु शब्द का विशेषण क्या है। तो दोस्तों जो पशु शब्द का विशेषण है उसको बताना है। तो ऑप्शन ए है पार्श्विक, ऑप्शन बी है पशुत्व, ऑप्शन सी है पशुपति, ऑप्शन डी है पशुता। तो पार्श्विक जो है दोस्तों पशु का विशेषण हो जाएगा। आगे है 216 नंबर का क्वेश्चन कि संस्कृति का विशेषण है। तो संस्कृति का विशेषण जो हो जाएगा वो हो जाएगा सांस्कृतिक। याद रखिएगा संस्कृति का विशेषण क्या हो जाएगा, तो सांस्कृतिक संस्कृति का विशेषण हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं यहाँ से 217 नंबर का क्वेश्चन को। तो दोस्तों 217 नंबर का यहाँ पास क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है। तो जो शब्द विशेषण है उसको बताना है। तो सौंदर्य क्या है यहाँ पास, आ, ये जो शब्द विशेषण के बारे में बताया गया है। सौंदर्य क्या है, उसका गुण है, भाव है। बेकारी क्या है, उसका गुण है, भाव है। वृक्ष क्या है, ये संज्ञा है। लेकिन फुफेरा क्या है, तो विशेषता है। ठीक है, आगे है कि निम्नलिखित में विशेषण है। तो यहाँ पास विशेषण बताना है कि निम्नांकित में या निम्नलिखित में जो विशेषण है उसके बारे में बताना है। तो यहाँ पास देखिए दोस्तों कि सुलेख, पुष्पित, बलवान और पौरुष। तो इसमें जो विशेषण है वो है बलवान। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं हम लोग। तो 219 नंबर का क्वेश्चन है कि लक्ष्मण एक कुशल कार्यकर्ता है में विशेषण है। तो कुशल क्या है, विशेषण है। ठीक है, याद रखिएगा कुशल क्या है, तो उसका विशेषण है। आगे है 220 नंबर का क्वेश्चन यहाँ से कि निम्नलिखित में विशेषण चुनिए। ऑप्शन ए है भलाई, बी है मिठास, सी है थोड़ा और डी है स्वयं। तो जो थोड़ा है दोस्तों वो क्या है, ये विशेषण हो जाएगा उसका। तो थोड़ा क्या हो जाएगा, उसका विशेषण हो जाएगा। आगे है दोस्तों यहाँ से कि चार गाय खेत में चर रही है, इनमें चार जो है कैसा विशेषण है, तो चार जो है यहाँ पास निश्चयवाचक विशेषण है। ठीक है, वहां पास डिनोट किया जा रहा है कि चार गाय खेत में चर रहे हैं, तो चार क्या है, निश्चयवाचक विशेषण हो जाएगा। चलिए आगे है 222 नंबर का क्वेश्चन। तो दोस्तों 222 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द परिमाणवाचक विशेषण है। तो जो परिमाणवाचक विशेषण है उसको बताना है। ऑप्शन ए है अच्छा, बी है आकर्षक, सी है कुछ और डी है धनी। तो जो कुछ है दोस्तों वो क्या है, परिमाणवाचक विशेषण है। आगे है आलस्य शब्द का विशेषण है। तो जो आलस्य शब्द का विशेषण है वो है आलसी। याद रखिएगा आलसी क्या है, आलस्य शब्द का विशेषण है आलसी। आगे है कि यहाँ पास अच्छा विद्यार्थी में विद्यार्थी शब्द का जो है वो क्या है, तो अच्छा क्या है यहाँ पास, तो ये विशेष्य है। सॉरी दोस्तों, विद्यार्थी क्या है, तो विद्यार्थी क्या है, विद्यार्थी विशेष्य है। तो जो शब्द विशेष्य का विशेषता बताता है वो क्या कहलाता है, विशेषण। तो विद्यार्थी क्या है, विशेष्य। ठीक है, और अच्छा क्या है यहाँ पास, विशेषण है। आगे है इसका ट्वेंटी दो सौ पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है कि कोई आदमी उसे मार रहा था, इस वाक्य में विशेषण छाटिए। तो इस वाक्य में विशेषण जो है वो कोई नहीं है। ठीक है, आगे है 226 नंबर का क्वेश्चन कि पुल्लिंग स्त्रीलिंग के जोड़े में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो जो जोड़ा सही नहीं है वो है भगवान भगवंती, ठीक है। बाकी गधा गधी, देव देवी, नाला नाली सही है, लेकिन भगवान भगवंती गलत है। आगे है दोस्तों यहाँ से 227 नंबर का क्वेश्चन कि इस पुल्लिंग स्त्रीलिंग के जोड़े में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो हिरन हिरनी जो है ये सही नहीं है। बाकी यहाँ पास आ, पुत्री पुत्र पुत्री तनुज तरुणी और लाला लाइन सही है, ठीक है। हिरन का यहाँ पास स्त्रीलिंग नहीं होगा, ठीक है। आगे है 228 नंबर का क्वेश्चन। तो चलिए 228 नंबर का क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं। तो 228 नंबर का क्वेश्चन है कि यहाँ पास दिए गए विकल्प में पुल्लिंग शब्द का चयन करना है। ऑप्शन ए है सूची पत्र, ऑप्शन बी है दवात, ऑप्शन सी है किताब और डी है कुर्सी। तो जो सूची पत्र है दोस्तों ये क्या है? पुल्लिंग है। बाकी दवात, किताब और कुर्सी क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है। आगे है कि दिए गए विकल्पों में पुल्लिंग शब्द का चयन करना है। तो ऑप्शन ए है सरसों, बी है मकई, सी है सारस और डी है मूंग। तो सरसों, मकई और मूंग क्या है? तो ये शब्द जो है स्त्रीलिंग है, ठीक है। लेकिन सारस क्या है? तो सारस पुल्लिंग शब्द है। आगे दोस्तों 230 नंबर का क्वेश्चन की दिए गए विकल्प में पुल्लिंग शब्द का चयन करना है, ठीक है। तो जो पुल्लिंग शब्द है उसके बारे में बताना है। बर्फी क्या है? स्त्रीलिंग है। मलाई क्या है? स्त्रीलिंग है। साधना क्या है? स्त्रीलिंग। लेकिन हठ योग जो है ये पुल्लिंग शब्द है, याद रखिएगा। हठ योग यहाँ पास राइट ऑप्शन हो जाएगा। आगे दोस्तों कि दिए गए विकल्पों में स्त्रीलिंग शब्द का चयन करना है। तो झुरमुट क्या है? पुल्लिंग है। और अन्योन्यष्टि क्या है? तो ये भी पुल्लिंग है। इच्छा क्या है? पुल्लिंग है। लेकिन उपासना क्या है? तो उपासना जो शब्द है वो स्त्रीलिंग शब्द है। आगे है दोस्तों बत्तीस नंबर का क्वेश्चन कि दिए गए विकल्पों में स्त्रीलिंग शब्द का चयन करना है। ऑप्शन ए है उलझन, बी है एकता, सी है डमरू और डी है अनबन। तो जो उलझन है दोस्तों ये क्या है? उलझन शब्द जो है स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं कि 233 नंबर का क्वेश्चन। तो दोस्तों 33 नंबर का जो 233 नंबर का क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार है। तो ये क्वेश्चन है कि कवि शब्द का सही स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो कवि शब्द का जो सही जो है वो हो जाएगा कवित्री, ठीक है, यानी कि कवित्री, ठीक है, कवित्री इसका आ, सही ऑप्शन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा कवित्री।
आगे है कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? ठीक है, तो पुल्लिंग जो शब्द है दोस्तों वो क्या है? बुढ़ापा है। बाकी दया, घुटना और जो जड़ता है यहाँ पास स्त्रीलिंग शब्द है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं 235 नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में स्वीवाचक सॉरी स्त्रीवाचक शब्द कौन सा है? तो जो बाला है वो स्त्रीवाचक शब्द है। ठीक है, बाकी छात्र, महाशय और शिव क्या है? तो ये पुरुषवाचक शब्द है। आगे है हिंदी में आ, लिंग किनके पर, आ, कितने प्रकार के होते हैं? तो लिंग दो प्रकार के होते हैं हिंदी में। ठीक है, कौन कौन से होते हैं? तो स्त्रीलिंग, पुल्लिंग। लेकिन हाल ही में क्या हो जाएगा? एक उभयलिंग। तो यहाँ पास तीन ऑप्शन अब मारेंगे। ठीक है, यहाँ पास तीन ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे है कि यहाँ पास सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? तो सुंदर शब्द का जो स्त्रीलिंग है वो हो जाएगा सुंदरी। सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? तो सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग जो हो जाएगा वो हो जाएगा सुंदरी। आगे है निम्नलिखित शब्दों में स्त्रीलिंग शब्द का चयन करना है। तो जो स्त्रीलिंग शब्द है वो है स्थापना। स्थापना कौन सा शब्द है? तो स्त्रीलिंग शब्द है। बाकी अपराध, अध्याय, स्वदेश क्या है? तो ये जो शब्द है ये पुल्लिंग के शब्द हैं। आगे है दोस्तों यहाँ से दो सौ उनचालीस नंबर का क्वेश्चन। तो दो सौ उनचालीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा रूढ़ शब्द है? तो रूढ़ शब्द जो है वो जल है। बाकी जो है दया सागर, पंकज और विद्यालय और रूढ़ शब्द है। आगे है यहाँ से कि स्वतंत्र सत्ता धारण न करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो स्वतंत्र सत्ता धारण न कहने वाले शब्द को यौगिक कहा जाता है। याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। जेठ शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो जेठ शब्द का स्त्रीलिंग जो रूप हो जाएगा वो हो जाएगा जेठानी। ठीक है, याद रखिएगा जेठानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी ये तीनों गलत है। आगे है हलवाई का स्त्रीलिंग है, तो हलवाई का स्त्रीलिंग है हलवाइन। ठीक है, हलवाई का स्त्रीलिंग क्या है? तो हलवाइन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है दोस्तों 243 नंबर का क्वेश्चन। तो दोस्तों 243 नंबर का क्वेश्चन है कि स्त्रीलिंग शब्द का चयन करना है। ठीक है, तो स्त्रीलिंग शब्द का जो चयन हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें स्त्रीलिंग संसद जो है स्त्रीलिंग हो जाएगा। बाकी संविधान, संगठन, सिंदूर क्या है? ये सब पुल्लिंग है।
आगे है, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है? तो जो बनावट जो है दोस्तों वो स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है, तो बनावट क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा। आगे है कि याचक शब्द का लिंग बदलने पर जो शब्द बनेगा वह होगा। तो याचक शब्द का लिंग बदलने पर जो शब्द बनेगा वो क्या होगा? तो यहाँ पास चार ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पास ऑप्शन ए है याचक, बी है याचिका, सी है याची, डी है याचिकी। तो याचक क्या है हो जाएगा? याचिका। आगे है इनमें से कौन सा शब्द यहाँ पास जो है बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है? तो ये सभी जो है बहुवचन में ही हमेशा प्रयोग किया जाता है, तो ये सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। आगे है इनमें से एक वचन बहुवचन का कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ पास एक वचन और बहुवचन का कौन सा युग्म सही नहीं है उसको बताना है। तो देखिए यहाँ पास इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि घोड़ा घोड़े सही है, आंसू आंसुआओं, गली गलियां सही है, चिड़िया चिड़िया सही है, यानी कि तीनों ऑप्शन सही है, तो बी जो है बिल्कुल गलत है। ठीक है, आगे है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? ठीक है, प्राण प्राणों यहाँ पास गलत है, और आगे है यहाँ पास कि दर्शन दर्शनों गलत है, दाम दामों गलत है, यहाँ पास मुनि मुनियों सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे है यहाँ से दो सौ उनचास नंबर का क्वेश्चन कि आपका बहुवचन होगा, तो आपका बहुवचन आप लोग हो जाएगा। याद रखिएगा कि आपका जो बहुवचन है वो आप लोग हो जाएगा। आगे है दो सौ पचास नंबर का कि बहु शब्द का बहुवचन है, तो बहुएं जो है बहु शब्द का बहुवचन है, याद रखिएगा बहुएं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है दोस्तों यहाँ से दो सौ इक्यावन नंबर का क्वेश्चन कि भारतीय शब्द का बहुवचन है, तो भारतीय शब्द का बहुवचन जो हो जाएगा वो हो जाएगा भारतीयों। ठीक है, भारतीय शब्द का बहुवचन क्या हो जाएगा? तो भारतीयों भारतीय शब्द का बहुवचन हो जाएगा। आगे है दोस्तों कि चिड़िया का बहुवचन रूप होगा, तो चिड़िया का बहुवचन रूप हो जाएगा चिड़िया। ठीक है, चिड़िया का बहुवचन हो जाएगा चिड़िया, चिड़िया से चिड़िया हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट पेज में चलते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। तो जो अगला प्रश्न दोस्तों वो है कि इनमें से कौन सा जो शब्द है वो सदा एक वचन में प्रयुक्त होता है? तो नारी नारियों, ठीक है, दही जो है यहाँ पास बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आंसू तो आंसुएं हो जाएगा, लेकिन दही यहाँ पास हमेशा एक वचन में प्रयुक्त किया जाएगा। आगे है कि इनमें से कौन सा जो शब्द है बहुवचन में प्रयोग होता है? तो हवा सॉरी दर्शन जो है वो हमेशा बहुवचन में प्रयोग होता है, क्योंकि दर्शन जो है हमेशा बहुत से लोग करेंगे, तो दर्शन इसका क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
चलिए आगे है यहाँ से 255 नंबर का क्वेश्चन की नदी शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? तो नदियां जो है नदी शब्द का बहुवचन रूप हो जाएगा। तो याद रखिएगा नदियां इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है दोस्तों कि अंधी पीसे कुत्ता खाए, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो इसका मीनिंग हो जाएगा कि कमाए कोई खाए कोई। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कमाए कोई खाए कोई। आगे है यहाँ से दो सौ सत्तावन नंबर का क्वेश्चन कि घर का जोगी जोंगड़ा आन गांव का सिद्ध, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो घर के ज्ञानी को सम्मान नहीं करना, इसका मीनिंग हो जाएगा। घर का जोगी जोंगड़ा आन गांव का सिद्ध, घर के गुणी लोगों का बात या उनके दिए गए सलाह को न मानना और दूसरे के कान पर चलना, यानी दूसरे के सलाह से चलना, इसका मीनिंग हो जाएगा। आगे दोस्तों दो सौ अंठावन नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, तो दो सौ अंठावन नंबर का क्वेश्चन है कि अंधे के हाथ बटेर लगना। तो अंधे के हाथ बटेर लगना का मीनिंग हो जाएगा कि भाग्य से कोई वस्तु मिल जाना। ठीक है, ये मीनिंग हो जाएगा कि अंधे के हाथ बटेर लगना तो भाग्य से कोई वस्तु मिल जाना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे है यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन इसका। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि वधु शब्द का बहुवचन है, तो वधु शब्द का बहुवचन है वधुएं। ठीक है, वर वधुएं। आगे है 260 नंबर का क्वेश्चन, तो 260 नंबर क्वेश्चन है कि तिथि शब्द का बहुवचन है, तो तिथि शब्द का बहुवचन है तिथियां। ठीक है, याद रखिएगा तिथि शब्द का जो बहुवचन है वो है तिथियां। आंसू शब्द का बहुवचन क्या है? तो आंसू शब्द का बहुवचन है आंसुओं। ठीक है, तिथि का तिथियां, वधु का वधुएं। ठीक है, आगे है बात शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? तो बात शब्द का बहुवचन रूप हो जाएगा बातें। याद रखिएगा बात शब्द का बहुवचन रूप बातें हो जाएगा। आगे यहाँ से दो नंबर का क्वेश्चन ये है नारी शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? तो नारी शब्द का बहुवचन हो जाएगा नारियां। याद रखिएगा कि नारी शब्द का जो बहुवचन हो जाएगा वो हो जाएगा नारियां। साड़ी शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? तो साड़ी शब्द का भी बहुवचन रूप हो जाएगा साड़ियां। याद रखिएगा साड़ी शब्द का बहुवचन रूप क्या हो जाएगा? साड़ियां। आगे है दोस्तों यहाँ से अगला क्वेश्चन, तो अगला दो सौ पैंसठ नंबर का क्वेश्चन है। तो चलिए क्वेश्चन है तो उसको देख लेते हैं कि कौन सा जो शब्द है बहुवचन में प्रयुक्त होता है। तो जो प्राण है दोस्तों, प्राण यहाँ पास बहुवचन शब्द में प्रयोग किया जाता है। याद रखिएगा प्राण या प्राण उसको बोला जाता है। आगे है दोस्तों कि सूचना शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? तो सूचना का बहुवचन हो जाएगा सूचनाएं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो दो सौ सड़सठ नंबर का क्वेश्चन है कि इत्यादि का संधि विच्छेद करना है, तो इति प्लस आदि हो जाएगा इत्यादि, यानी यहाँ से जो हो जाएगा हर्षी और त मिलकर के यहाँ से आ मिलेगा तो ये जो आधा त हो जाएगा यहाँ पास इत्यादि हो जाएगा। महेंद्र में कौन सी संधि होगी? तो महेंद्र में गुण संधि होगी। चलिए आगे है यहाँ से दो सौ उनहत्तर नंबर का क्वेश्चन कि एकाएक में कौन संधि होगी? तो एकाएक में वृद्धि संधि हो जाएगी। जगन्नाथ का संधि विच्छेद करना है तो जगन्नाथ का सही हो जाएगा जगत प्लस नाथ, जगन्नाथ। उज्जवल में कौन सा संधि है? तो यहाँ पास उज्जवल में जो संधि हो जाएगा उसको हम लोग नेक्स्ट पेज में देख लेंगे। तो चलिए यहाँ पास उज्जवल में खुल गया है तो उज्जवल में जो संधि हो जाएगा वो हो जाएगा व्यंजन संधि, ठीक है। आगे है भवन का संधि विच्छेद करना है तो भो प्लस अन क्या हो जाएगा? भुवन, ठीक है। भो प्लस अन जो है वो हो जाएगा भवन, याद रखिएगा भो प्लस अन भवन। दो सौ तिहत्तर नंबर की नायक में कौन सी संधि है? तो नायक में अयादि संधि है। आगे है यहाँ से 200 यहाँ से चौहत्तर नंबर का क्वेश्चन की दो सौ चौहत्तर नंबर का क्वेश्चन को चलिए देख लेते हैं। तो दो सौ चौहत्तर नंबर का यहाँ से क्वेश्चन है कि आ, पवन में किस संधि का प्रयोग हुआ है? तो जो पवन है उसमें अयादि संधि का प्रयोग किया गया है, ठीक है। पौ प्लस अन पवन। आगे है कि प्रत्येक में कौन सा संधि है? तो प्रत्येक में यण संधि का उपयोग किया गया है, याद रखिएगा यण संधि। आगे है चंद्रोदय में कौन संधि है? तो चंद्रोदय में जो है वो गुण संधि का उपयोग किया गया है, याद रखिएगा कि चंद्रोदय में गुण संधि का इस्तेमाल किया गया है। आगे है 277 नंबर का क्वेश्चन कि ज्ञान किसके योग से बनता है? तो ज प्लस इया के योग से ज्ञान बनता है। ज प्लस इया के योग से ज्ञान बनता है तो ज्ञान हो जाएगा ऐसे। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते देख लेंगे। 278 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि परिच्छेद का संधि विच्छेद होगा। तो परि प्लस छेद जो है परिच्छेद का संधि विच्छेद हो जाएगा, परि प्लस छेद। दिग्दर्शन का संधि विच्छेद होगा तो दिक प्लस दर, दर्शन जो है दिग्दर्शन का संधि विच्छेद हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं कि निष्कपट का संधि विच्छेद क्या होगा। तो निह प्लस कपट जो है निष्कपट का संधि विच्छेद हो जाएगा। आगे है दोस्तों कि हिमालय किस संधि विच्छेद का प्रयोग करके बना हुआ है? तो जो यहाँ पास हो जाएगा गुण स्वर संधि का इस्तेमाल करके हिमालय यहाँ पास बन गया है। चलिए आगे है कि दो सौ बयासी से दो सौ पंचानवे के प्रत्येक प्रश्न एक शब्द दिया गया है जिसका संधि विच्छेद चार प्रकार से किया गया है, इसमें केवल एक सही है, उसका आंसर देना है आपको, ठीक है। तो चलिए दो सौ बयासी नंबर के क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं।
बिंब बोट्स का संधि विच्छेद है, तो बिंब प्लस ओष्ठ जो है बिंबोष्ठ का संधि विच्छेद किया गया है। आगे है अछौनहीनी का संधि विच्छेद होगा, तो इसका जो संधि विच्छेद होगा दोस्तों वो नेक्स्ट पेज में हम लोग देख लेते हैं यहाँ से। तो यहाँ पास अक्ष प्लस औनी यहाँ इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा अक्ष प्लस उहिनी। आगे है दोस्तों इसका कि दर्शन शब्द का संधि विच्छेद होगा, तो दस प्लस ऋण दर्शान शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा। आगे है यो देवाग्यम का संधि विच्छेद होगा, तो देवी प्लस आगम इसका सही संधि विच्छेद हो जाएगा। आगे है कि अभिषेक का संधि विच्छेद होगा, तो अभि प्लस शेख जो है अभिषेक का संधि विच्छेद बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। धनित्व का संधि विच्छेद, तो धनिन प्लस तत्व इसका जो है धनित्व का संधि विच्छेद बिल्कुल करेक्ट ढंग से हो जाएगा। आगे है कि लड़कपन का संधि विच्छेद होगा, तो लड़का प्लस पन लड़कपन का बिल्कुल करेक्ट संधि विच्छेद हो जाएगा। आगे है व्यू का संधि विच्छेद होगा, तो वी प्लस उ जो है व्यू का संधि विच्छेद यहाँ से हो जाएगा। आगे है दोस्तों कि नाविक का संधि विच्छेद हो जाएगा, तो नौ प्लस इक जो है नाविक का संधि विच्छेद हो जाएगा नौ प्लस इक। ठीक है, याद रखिएगा नौ प्लस इक। चलिए नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट पेज में जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है दो सौ इक्यानवे नंबर के क्वेश्चन से। ठीक है, तो दोस्तों दो सौ इक्यानवे नंबर का क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि काव्योर्मी शब्द का संधि विच्छेद है। तो काव्योर्मी शब्द का जो संधि विच्छेद है वो है काव्य प्लस उर्मी। ठीक है, इसका करेक्ट हो जाएगा काव्य प्लस उर्मी। बहिष्कार का संधि विच्छेद होगा, तो बहि प्लस कार बहिष्कार का संधि विच्छेद हो जाएगा। आगे है यहाँ से कि यशोदा का संधि विच्छेद होगा, तो यशः प्लस दा जो है यशोदा का संधि विच्छेद हो जाएगा। नाविक शब्द का संधि विच्छेद होगा, तो नौ प्लस इक जो है नाविक शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा। आगे है यहाँ से दो सौ पंचानवे नंबर का क्वेश्चन, इत्यादि का संधि विच्छेद होगा, तो इति प्लस आदि जो है इत्यादि का संधि विच्छेद हो जाएगा। आगे है निर्विकार। ठीक है, तो निर्विकार में कौन सा संधि है, तो निर्विकार में विसर्ग संधि का प्रयोग किया गया है। चलिए हम लोग नेक्स्ट पेज में चलते हैं। तो नेक्स्ट पेज में जो क्वेश्चन आरंभ होगा वो दो सौ अंठानवे नंबर से होगा। ठीक है, तो दो सौ अंठानवे नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रति प्लस छवि के मेल से का शब्द का निर्माण होता है, तो प्रति छवि जो है इसका निर्माण होता है।
मुंद्रिन, ठीक है, मुंद्रिद का संधि विच्छेद है तो मुनि प्लस इंद्र जो है मुनिंद्र का संधि विच्छेद हो जाएगा। और जो इस सेट का आखिरी क्वेश्चन है तीन समा क्वेश्चन की यहाँ पास निरालंब का संधि विच्छेद होगा तो निह प्लस आलंब निरालंब का संधि विच्छेद हो जाएगा। यह जो वीडियो दोस्तों था दोस्तों, ये jssc के utpad police, झारखंड पुलिस या स्पेशल ब्रांच पुलिस या जेल वार्डर या वाहन चालक के लिए जो jssc के एग्जाम में पेपर वन में आने वाला क्वेश्चन होगा, क्योंकि ये हिंदी व्याकरण से रिलेटेड क्वेश्चन था जिसमें कि आपको 120 क्वेश्चन में से कम से कम 37 क्वेश्चन को आपको बिल्कुल करेक्ट करना होगा, ठीक है, तब जाके आपको पेपर वन में सिलेक्शन होगा। उसके बाद आपका पेपर टू और पेपर थ्री का जांच किया जाएगा, ठीक है। पेपर वन जो है मात्र पासिंग के लिए है, इसमें इससे जो है मेरिट के लिए इससे नंबर नहीं जुड़ता है, ठीक है। तो यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो कृपया दोस्तों के साथ शेयर कर दिए, कर दी, कर दीजिएगा। और यदि अभी तक आपने लाइक शेयर नहीं किया तो कृपया लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।